आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि चार बिंदु जीरो कोमा चार कोमा वन, दो कोमा तीन कोमा माइनस वन, चार कोमा पाँच कोमा जीरो और दो कोमा छः कोमा दो शीर्ष हैं। तो हमें यहाँ पर बताना है कि किसके शीर्ष हैं। ऑप्शन दे रखा है, पहला में दे रखा है समांतर चतुर्भुज, दूसरा में दे रखा है आयत, तीसरा में दे रखा है वर्ग, चौथा में दे रखा है समचतुर्भुज। तो हमें यहाँ पर बताना है कि जो चारों बिंदु हैं वो किस चतुर्भुज के शीर्ष हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर इनका सबसे पहले कुछ नाम रख देते हैं। मान लेते हैं कि ए बिंदु के निर्देशांक है, ये बी बिंदु के निर्देशांक है, ये सी बिंदु के निर्देशांक है और ये डी बिंदु के निर्देशांक है, ठीक है। तो हम यहाँ पर मान लेते हैं कोई यहाँ पर चतुर्भुज बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, एक चतुर्भुज हो गया। मान लेते हैं कि ये हमारा एक चतुर्भुज हो गया, ठीक है। और इसका हम कुछ नाम रख देते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये डी हो गया, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे कि चारों भुजा का लेंथ निकालेंगे, फिर दोनों विकर्ण का लेंथ निकालेंगे, ठीक है। तो ये बी को डी से हमने यहाँ पर मिला दिया और ए को सी से मिला दिया, ठीक है। ए को सी से मिला दिया हमने यहाँ पर। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले चारों भुजा का लेंथ निकाल ले रहे हैं। हम जानते हैं कि अगर कोई बिंदु P हो जिसका निर्देशांक x one comma y one हो और दूसरा कोई बिंदु Q हो जिसका निर्देशांक x two comma y two हो, तो इन दोनों के बीच की दूरी को हम दूरी सूत्र से निकालते हैं और ये हो जाएगा PQ बराबर under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर चारों भुजा और दोनों विकर्ण का लेंथ निकालेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ से ए बी बराबर अंडर रूट, ए बी बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस तीन माइनस चार का होल स्क्वायर प्लस और ये हो जाएगा माइनस वन माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये टू डी के केस में था, ये जो सूत्र था, अगर इसका निर्देशांक x one comma y one comma ये जेड वन हो और ये x two comma y two comma ये जेड टू हो, तो ये हो जाएगा फिर प्लस ये हो जाएगा हमारा z two minus z one का होल स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। वो टू डी का केस था, पर थ्री डी में क्या होता है, जेड निर्देशांक भी आ जाता है, तो उस केस में इन दोनों के बीच की दूरी दूरी सूत्र से ये हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बराबर अंडर रूट ये दो माइनस जीरो दो, दो का स्क्वायर चार, तीन माइनस चार माइनस एक माइनस एक का स्क्वायर एक, ये माइनस दो माइनस दो का स्क्वायर चार। तो ये क्या हो गया? अंडर रूट नौ और अंडर रूट नौ का मान कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा तीन। अब हम निकाल ले रहे हैं यहाँ पर बी सी का मान। तो बी सी भुजा का यहाँ पर जो लंबाई हो जाएगा वो हो जाएगा अंडर रूट तो ये हो जाएगा चार माइनस दो का होल स्क्वायर प्लस फिर ये हो जाएगा हमारा पाँच माइनस तीन का होल स्क्वायर, पाँच माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस और फिर ये हो जाएगा ज़ीरो माइनस माइनस एक का होल स्क्वायर तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया अंडर रूट, ये दो होगा, दो का स्क्वायर चार, पाँच में से तीन जाएगा दो दो का स्क्वायर चार और ज़ीरो प्लस वन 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 का स्क्वायर वन। तो ये आ गया अगेन अंडर रूट नाइन और इसका मान क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब हम यहाँ पर निकाल रहे हैं सी डी भुजा का लेंथ, ये हो जाएगा अंडर रूट दो माइनस चार का होल स्क्वायर, दो माइनस चार का होल स्क्वायर प्लस छः माइनस पाँच का होल स्क्वायर प्लस और दो माइनस ज़ीरो का होल स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू ये हो जाएगा अंडर रूट दो माइनस चार माइनस दो माइनस दो का स्क्वायर चार, छः माइनस पाँच एक एक का स्क्वायर एक, दो माइनस ज़ीरो दो दो का स्क्वायर चार, तो ये फिर आ गया नौ, अंडर रूट नौ और इसका मान हो जाएगा तीन। अब हम यहाँ पर डी ए भुजा का लेंथ निकाल ले रहे हैं, तो ये हो जाएगा अंडर रूट, ये हो जाएगा अंडर रूट, तो ये हो जाएगा हमारा ज़ीरो माइनस दो का होल स्क्वायर, ज़ीरो माइनस दो का होल स्क्वायर प्लस और ये हो जाएगा चार माइनस छः का होल स्क्वायर, चार माइनस छः का होल स्क्वायर प्लस और ये हो जाएगा वन माइनस दो का होल स्क्वायर, वन माइनस दो का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा अंडर रूट और ज़ीरो माइनस दो ये क्या हो गया, माइनस दो माइनस दो का स्क्वायर चार प्लस और चार माइनस छः कितना हो जाएगा, ये होगा माइनस दो माइनस दो का स्क्वायर कितना होगा चार, वन माइनस दो माइनस वन माइनस वन का स्क्वायर वन, तो ये अगेन आ गया अंडर रूट नाइन और इसका मान हो जाएगा थ्री, ठीक है। अब हम दोनों विकर्ण निकाल ले रहे हैं, तो ये हो जाएगा A C equal to under root under root, तो ये हो जाएगा हमारा चार माइनस ज़ीरो का होल स्क्वायर, चार माइनस ज़ीरो का होल स्क्वायर प्लस पाँच माइनस चार का होल स्क्वायर, पाँच माइनस चार का होल स्क्वायर प्लस प्लस ज़ीरो माइनस वन का होल स्क्वायर, ज़ीरो माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू ये हो जाएगा अंडर रूट, ये चार का स्क्वायर कितना हो गया सोलह, और पाँच माइनस चार एक, एक का square one, zero minus one minus one और उसका स्क्वायर वन, तो ये आ गया अंडर रूट अठारह और ये हो जाएगा थ्री अंडर रूट टू हो जाएगा, ठीक है। अब हम बी डी का हम यहाँ पर लेंथ निकाल ले रहे हैं, तो विकर्ण बी डी का लेंथ हो जाएगा अंडर रूट, ये हो जाएगा हमारा बी डी, तो ये हो गया हमारा दो माइनस दो का होल स्क्वायर, दो माइनस दो का होल स्क्वायर प्लस, और ये हो जाएगा हमारा छः माइनस तीन का होल स्क्वायर, ये हो गया छः माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस, और ये हो जाएगा दो माइनस माइनस एक का होल स्क्वायर, दो माइनस माइनस एक तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस एक का होल स्क्वायर, ये हो गया अंडर रूट, तो दो माइनस दो जीरो, जीरो के स्क्वायर जीरो, छः में से तीन जाएगा तीन, तीन का स्क्वायर नौ, और दो एक तीन, तीन का स्क्वायर नौ, तो ये फिर आ गया अंडर रूट अठारह और इसका मान हो जाएगा थ्री अंडर रूट टू, ठीक है। तो अब यदि हम यहाँ पर बात करें चतुर्भुज ए बी सी डी में, ए बी सी डी में, चतुर्भुज ए बी सी डी में, तो यहाँ पर इसका चारों भुजा बराबर आ रहा है, तो यहाँ पर आ गया ए बी बराबर बी सी आ गया और बी सी बराबर सी डी आ गया है और सी डी बराबर है डी ए के, चारों भुजा बराबर है और इसके विकर्ण भी आपस में बराबर हैं, ए सी बराबर है बी डी के, ठीक है। तो हम जानते हैं कि अब हम यहाँ पर बात करें पहले ऑप्शन का, ठीक है। तो पहला में क्या दे रखा है, समांतर चतुर्भुज, तो समांतर चतुर्भुज तो इसी तरह नहीं हो सकता क्योंकि इसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर तो इसके चारों भुजा बराबर हैं। समांतर चतुर्भुज क्या होती है, इसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, नहीं कि इसके विकर्ण आपस में बराबर नहीं होते, लेकिन इसकी तो चारों भुजा आपस में बराबर है, इसके विकर्ण भी बराबर हैं, तो इसका मतलब कि ए ऑप्शन जो है वो तो नहीं हो सकता। बी ऑप्शन का बात करें तो आयत में क्या होता है, इसमें भी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं और इसके विकर्ण आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ पर क्या है, इसके आमने सामने इसकी तो चारों भुजा आपस में बराबर है और इसके विकर्ण भी बराबर है, मतलब ये आयत भी नहीं होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे वर्ग का, तो वर्ग में क्या होता है, वर्ग में चारों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं एवं उसके विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ पर क्या आया, तो यहाँ पर यही है कि इसके चारों भुजा भी आपस में बराबर है और इसके विकर्ण भी आपस में बराबर हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो चतुर्भुज ए बी सी डी है, ए बी सी डी ये क्या है, एक वर्ग है। चतुर्भुज ए बी सी डी एक क्या है, वर्ग है, ठीक है।
तो ये सी ऑप्शन में क्या है? वर्ग है तो वर्ग यहाँ पर क्या होगा हमारा ये? करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएँ आपस में बराबर होती हैं एवं इसके विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं। अब डी ऑप्शन में दे रखा है समचतुर्भुज। समचतुर्भुज में क्या होता है कि इसकी चारों भुजाएँ आपस में बराबर तो होती हैं, लेकिन इसके विकर्ण आपस में बराबर नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर इसके विकर्ण तो बराबर हैं तो इसलिए ये समचतुर्भुज नहीं हो सकता। तो फाइनली हमारा कौन सा चतुर्भुज होगा ए बी सी डी? एक वर्ग होगा, अर्थात ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।